Hi hello everyone, welcome to my channel MCB MCB. Friends, आज एक बहुत ही beautiful and easy crochet arch sareekuchu design बनाएंगे जो बिगनर्स नॉन क्रोशेटर्स भी इजीली बना सकते हैं। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन टू आवर्स के अंदर अंदर इजीली बन जाएगा। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने Medium size के Antique बीड्स लिए हैं। आप यहाँ पे बिग साइज़ के या फिर Medium size के कोई भी बीड्स क्रिस्टल्स ले सकते हैं। नेक्स्ट मैंने eight strands of silk thread बना लिया है। इसे मैंने मशीन से बनाया हुआ है, उसका वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है। उसका लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है, वो वीडियो आपको इजीली मिल जाएगा। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए एक नॉट डाल लेना है। और अब नेक्स्ट हमें पल्लू का ये जो स्टार्टिंग एज है, यहाँ से नीडल को पास करते हुए नीडल में धागा फोल्ड करके बाहर लाएंगे और फिर से नीडल में धागा फोल्ड करके सिंगल क्रोशेट बनाएंगे। ये थ्रेड अटैच हो जाएगा। और अब नेक्स्ट हमें इसके नज़दीक ही एक और सिंगल क्रोशेट बनाना है। स्टार्टिंग में हमें दो सिंगल क्रोशेट बनाने हैं। उसके बाद थोड़ा सा धागा बाहर खींचते हुए नीडल में हमें एक Medium size का बीड इंसर्ट करते हुए इन थ्रेड में पास कर देना है। और अब नेक्स्ट हमें इस बीड को लॉक कर देंगे। उसके बाद बीड का ये जो साइज़ है, ये देख सकते हैं यहाँ पे नीडल जहाँ पे स्ट्रेट आए यहाँ से नीडल को पास करके धागा बाहर लाएंगे, इन दोनों लूप्स को एक कर देंगे। ये एक सिंगल क्रोशेट बन जाएगा और यहाँ पे पल्लू पे ये बीड अटैच हो जाएगा। देख सकते हैं इस तरीके से हमें इस बीड को अटैच करना है। नेक्स्ट हमें एक और सिंगल क्रोशेट बनाना है। दो सिंगल क्रोशेट हमने वर्क कर लिए हैं। नेक्स्ट हमें थोड़ा सा धागा बाहर खींच के नीडल में एक बीड लेना है और इस बीड को इन थ्रेड्स में से स्लोली पास करते हुए इस बीड को लॉक कर देंगे। उसके बाद इन सभी थ्रेड को नीट करते हुए पल्लू पे जहाँ पे ये नीडल स्ट्रेट आए, ये देख सकते हैं यहाँ पे स्लोली इस नीडल को पास करके धागा बाहर लाएंगे। इन दोनों लूप्स को भी एक करते हुए एक सिंगल क्रोशेट बनाना है। इस तरीके से हमें दो बीड्स अटैच करने हैं। और अब नेक्स्ट हमें एक, दो, तीन, तीन सिंगल क्रोशेट सॉरी तीन चेन स्टिच वर्क करते हुए जहाँ पे ये नीडल स्ट्रेट आए पल्लू पे यहाँ से नीडल को पास करके धागा बाहर लाएंगे। फिर से फिंगर नीडल में धागा फोल्ड करते हुए इन दोनों लूप्स को एक करेंगे और अब ये तीन चेन स्टिच का एक लूप बन जाएगा। नेक्स्ट हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, total five chain stitch work करने हैं। और ये चेन स्टिच जहाँ पे पल्लू पे नीडल स्ट्रेट आए यहाँ से नीडल को पास करके इन्हें सिंगल क्रोशेट से अटैच कर देना है। ये फाइव चेन स्टिच का एक लूप बन गया है। फिर से हमें तीन चेन स्टिच वर्क करने हैं और इसे भी पल्लू पे यहाँ से नीडल को पास करके सिंगल क्रोशेट से अटैच कर देना है।
इस तरीके से हमें पहले दो बीड, उसके बाद तीन chain stitch, five chain stitch, उसके बाद फिर से तीन चेन स्टिच इस तरीके से वर्क करते हुए थोड़ा सा धागा बाहर खींचना है और इसमें एक बीड इंसर्ट करके इस बीड को लॉक कर देंगे। उसके बाद ये जो बीड का साइज़ है उतने ही डिस्टेंस पे पल्लू पे नीडल को पास करके इसे सिंगल क्रोशेट से अटैच करना है। और अब नेक्स्ट हमें इस सिंगल क्रोशेट के नज़दीक ही एक और सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। उसके बाद थोड़ा सा धागा बाहर खींचते हुए नीडल में हमें एक Medium size का बीड इंसर्ट कर लेना है। इस बीड को पहले लॉक कर देंगे। और अब नेक्स्ट हमें जैसा हमने पहले बीड को पल्लू पे अटैच किया हुआ है उसी तरीके से हमें यहाँ से नीडल को पास करके सिंगल क्रोशेट से इसे अटैच कर देंगे। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो बीड्स अटैच कर लिए हैं। आप चाहो तो यहाँ पे तीन बीड्स अटैच कर सकते हैं या फिर सिंगल बीड भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें तीन चेन स्टिच वर्क करने हैं। जहाँ पे ये नीडल स्ट्रेट आए यहाँ से नीडल को पास करके इसे सिंगल क्रोशेट से अटैच कर देना है। उसके बाद फाइव चेन स्टिच वर्क करना है। इन फाइव चेन स्टिच को पल्लू पे जहाँ पे नीडल स्ट्रेट आए यहाँ से नीडल को पास करके इसे सिंगल क्रोशेट से अटैच कर देंगे। ये एक फाइव चेन स्टिच का लूप बन गया है। फिर से हमें तीन चेन स्टिच वर्क करके यहाँ से नीडल को पास करके इसे सिंगल क्रोशेट से अटैच करना है। ये एक तीन चेन स्टिच का एक लूप बन गया है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें पूरे पल्लू पे इस फर्स्ट लाइन को कंप्लीट कर लेना है। फर्स्ट लाइन के एंड में हमने दो बीड्स ऐड कर लिए हैं। नेक्स्ट हमें एक सिंगल क्रोशेट वर्क कर लिया है। उसके बाद एक और सिंगल क्रोशेट वर्क कर लेंगे। और अब नेक्स्ट हमें एक चेन स्टिच वर्क करना है। उसके बाद थोड़ा सा धागा बाहर खींचते हुए थोड़े से डिस्टेंस पे इन threads को कट कर लेंगे और इन threads को इस तरीके से बाहर निकालेंगे। ये एक नॉट बन जाएगा। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं ये फर्स्ट लाइन कंप्लीट हो गया है। सेकेंड लाइन स्टार्टिंग में हमें फिंगर में धागा फोल्ड करके एक नॉट डाल लेना है। और ये जो हमने स्टार्टिंग में दो सिंगल क्रोशेट बनाए हुए हैं, इन दोनों के सेंटर में से नीडल को पास करके धागा बाहर लाएंगे। फिर से नीडल में धागा फोल्ड करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करके इस थ्रेड को अटैच करना है। उसके बाद एक, दो, तीन और ये चार, टोटल चार चेन स्टिच वर्क करते हुए इस फर्स्ट वाले बीड के बाद जो हमने दो सिंगल क्रोशेट वर्क किए हुए हैं उन दोनों के सेंटर में से नीडल को पास करके फिर से एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। इन चेन स्टिच को अटैच करना है इस तरीके से। और अब फिर से हमें टोटल चार चेन स्टिच वर्क करने हैं। बीड का जितना कवर हो उतने चेन स्टिच हमें बनाने हैं।
और ये जो नेक्स्ट वाला जो सिंगल क्रोशेट है बीड के बाद इसमें से नीडल को पास करके सिंगल क्रोशेट से फिर से इसे अटैच कर लेना है। इस तरीके से ये चेन स्टिच इन बीड्स के बैक साइड आ जाएंगे। और अब नेक्स्ट हमें ये जो तीन चेन स्टिच का लूप बनाया हुआ है इसमें से नीडल को पास करके सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। और अब यहाँ से हम आर्च स्टार्ट करेंगे। फाइव चेन स्टिच का ये जो लूप है इसमें से नीडल को पास करके डबल क्रोशेट बनाना है। एक, दो, तीन, ये चार, पाँच, छः और ये सात। टोटल सेवन डबल क्रोशेट हमने वर्क कर लिए हैं। इसी तरीके से हमें पूरे आर्च पे टोटल फिफ्टीन डबल क्रोशेट कंप्लीट कर लिए हैं। उसके बाद बीड्स के ये पहले वाला सिंगल क्रोशेट है, इसमें से नीडल को पास करके इसे अटैच कर देना है। ये आर्च कंप्लीट हो गया है। और अब नेक्स्ट हमें यहाँ से एक, दो, तीन, चार, टोटल चार चेन स्टिच वर्क करते हुए इन दोनों बीड्स के सेंटर में ये जो दो सिंगल क्रोशेट बनाए हुए हैं इसमें से नीडल को पास करके इसे सिंगल क्रोशेट वर्क करते हुए इन चेन स्टिच को अटैच करना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से बैक साइड आ जाएंगे। नेक्स्ट हमें फिर से एक, दो, तीन, चार चेन स्टिच वर्क करने हैं और बीड का ये जो नेक्स्ट वाला सिंगल क्रोशेट है इसमें से नीडल को पास करके फिर से एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है और इस चेन स्टिच को अटैच कर देना है। इस ती-, तीन चेन स्टिच का ये जो लूप है यहाँ से नीडल को पास करके सिंगल क्रोशेट वर्क करते हुए नेक्स्ट आर्च हमें स्टार्ट करना है। ये देख सकते हैं फाइव चेन स्टिच के लूप में से नीडल को पास करके हमें यहाँ पे इस आर्च को बनाने के लिए टोटल फिफ्टीन डबल क्रोशेट इसमें वर्क करने हैं। ये जो फाइव चेन स्टिच का लूप है इसमें हमें टोटल फिफ्टीन डबल क्रोशेट वर्क करना है। इसी तरीके से हमें आर्च बनाते हुए सेकेंड लाइन कंप्लीट कर लेंगे। फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं सेकेंड लाइन कंप्लीट हो गया है। लास्ट में हमें एक चेन स्टिच वर्क करना है। उसके बाद एक और चेन स्टिच वर्क करते हुए थोड़ा सा धागा बाहर खींच लेंगे और थोड़ा सा डिस्टेंस पे धागे को कट करना है। और अब नेक्स्ट हमें इस धागे को बाहर लाएंगे, ये एक नॉट बन जाएगा। फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं दो लाइन में हमें कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट हमें ये जो दो बीड्स के ऊपर जो हमने चार चार चेन स्टिच वर्क किए हुए हैं इसमें से हमें 90 strands of silk thread लेके हमें कुचू बनाना है। एवरी आर्च के बाद ये जो दो दो बीड्स हैं यहाँ पे हम कुचू बनाएंगे। कुचू बनाने के लिए मैं वीडियो को यहाँ पे थोड़ा सा स्किप कर रही हूँ।
फ्रेंड्स, अभी ये वर्क कंप्लीट हो गया है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही simple and easy kuchu design है। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा, ताकि जब भी मैं नए videos अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशंस आपको जल्द से जल्द मिल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.